Hello everyone, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Robert Browning की poem the patriot के बारे में। Robert Browning एक इंग्लिश पोएट और प्लेराइट थे, जिन्हें उनके ड्रामेटिक मोनोलॉग्स ने प्रधान या सर्वश्रेष्ठ विक्टोरियन पोएट्स में से एक बनाया। प्रेजेंट poem भी एक मोनोलॉग ही है। ड्रामेटिक मोनोलॉग यानी सेल्फ कन्वर्सेशन या स्पीच, यानी जब कोई आदमी खुद से ही बातें करता है। Robert Browning का जन्म 7 मई 1812 को लंदन में और डेथ 12 दिसंबर 1889 को हुई। प्रेजेंट poem एक आदमी की कहानी है जो शुरू में तो एक स्टार रहता है, लेकिन फिर लोग इससे बहुत घृणा करने लगते हैं और अंत में वो मर जाता है। ये पूरी poem आयरनी से भरी है। poem की थीम्स है duty, happiness and sorrow. Poem में टोटल छह स्टांजाज है और हर स्टांजा में पांच लाइंस है। इसकी राइम स्कीम है ए बी ए बी ए। इस poem की एक सब हेडिंग भी है, that is an old story, जो ये दिखाती है कि ब्राउनिंग ने इस poem को ऐसे लिखा कि इसे एक स्टोरी की तरह पढ़ा जाए, जिसका हर स्टांजा एक चैप्टर है। Patriot यानी देशभक्त, और poem के स्पीकर ही एक देशभक्त है जो यहाँ अपनी कहानी बताते हैं। शुरुआत के दो स्टांजा में पोएट पास्ट की कंडीशंस बताते हैं कि कैसे लोग उन्हें बहुत प्यार किया करते थे। फिर थर्ड स्टांजा में पोएट रिवील करते हैं कि कैसे और क्यों कंडीशन उनके अगेंस्ट हो गई। फोर्थ और फिफ्थ स्टांजा में वो इस कंडीशन को पास्ट से कंपेयर करते दिखते हैं और लास्ट स्टांजा में पोएट अपनी कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो चलिए अब शुरू करते हैं। It was roses and roses all the way with myrtle mixed in my path like mad. तो poem की शुरुआत होती है जिसमें patriot अपने ग्रैंड पब्लिक वेलकम को याद करते हैं, जो आज के ही दिन एक साल पहले हुआ था। मिर्टल यानी एक तरह का पौधा जिसमें चमकीली हरी रंग की पत्तियां और यूजुअली ब्लू वायलेट कलर के फूल होते हैं, यानी शायद हीना का पौधा।
तो Patriot को वो दिन याद है जब उसके चलने का रास्ता गुलाब की पंखुड़ियों में मिले हिना से पूरी तरह से कवर रहता था। पूरे रास्ते पर गुलाब ही गुलाब जिनमें मिर्टल मिक्स रहते थे, बिछे होते थे। The house roofs seemed to heave and sway. Heave यानी उतार चढ़ाव, लहराना या एन अपवर्ड मूवमेंट, और स्वे यानी झूलना, विन अप्रूवल और सपोर्ट। तो लोग अपने अपने घरों की छतों पर जैसे ही Patriot गुजरता लोग उसके लिए चीयर करते। वे सब उसे देखकर बहुत खुश थे। The church spires flamed, such flags they had a year ago on this very day. Spire यानी शिखर या चोटी। तो चर्च की चोटियां यानी पुराने चर्चों की छत जो पॉइंटेड होती थी, वे उन झंडों से चमचमा रहे थे, दहक रहे थे, जो वहां सेलिब्रेशन के लिए लोगों ने लगाए थे। यानी उन झंडों का कलर ऐसा था कि लग रहा था कि उन चोटियों पर आग लगी हो। तो लोग अपने हीरो का अभिवादन करने के लिए, उन्हें ग्रीट करने के लिए बहुत खुश थे और उन्हें देखने के लिए बहुत एक्साइटेड थे। और ये सब आज से ठीक एक साल पहले की बात है। तो ये एज्यूम करने की बात है कि ये जो ग्रैंड सेलिब्रेशन हो रहा है तो स्पीकर ने जरूर कुछ बड़ा अचीव किया होगा। और जैसे कि यहाँ poem एक देशभक्त के बारे में है, तो या तो उन्होंने कोई युद्ध जीता होगा या कोई पॉपुलर इलेक्शंस जीते होंगे। तो कुछ भी ऐसा कि Patriot लोगों की नजर में एक पब्लिक हीरो बन चुके हैं। आगे, The air broke into a mist with bells. The old walls rocked with crowd and cries. तो सेकंड स्टांजा में भी स्पीकर अपनी पुरानी कहानी सुनाना कंटिन्यू करते हैं कि लोग इतने खुश थे कि वे घंटियां बजा रहे थे और हवा में घंटियों की आवाज घुली हुई थी, जैसे हवा में कुहासा मिला रहता है। रॉक यानी कंपित होना। तो अब पुरानी दीवारें जो कमजोर होती है, तो दीवारों पर इतनी भीड़ थी और लोग खुशी से इतना चिल्ला रहे थे कि दीवारें हिल रही थी, कांप रही थी। Had I said, good folk, mere noise repels, but give me your sun from yonder skies.
फॉक यानी लोग या जनता, रिपेल यानी त्याग देना या हटाना, यॉन्डर यानी उस ओर या सामने का। तो Patriot कहते हैं अगर उन्होंने ये भी कहा होता कि प्यारी जनता, सिर्फ ये आवाज काफी नहीं, इसे छोड़कर अपने आसमान का सूरज दे दो। They had answered and afterward what else? तो इस पर वे लोग जवाब देते और इसके बाद फिर क्या, मतलब इसके बाद क्या चाहिए वो भी जनता लाकर दे देगी। तो यहाँ कहने का मतलब है अगर Patriot उस दिन कुछ भी मांगते, सन यानी अगर लोगों की सबसे प्रिय चीज भी मांगते जिसके सहारे ये लोग जीते हैं, तो वे सभी Patriot को वो चीज भी दे देते। Alack, it was I who leaped at the sun to give it my loving friends to keep. Alack यानी पश्चाताप का भाव, लीप यानी छलांग मारना। तो थर्ड स्टांजा में स्पीकर ने जो चीजें अपने देश के लिए की उसे बता रहे हैं। वो कहते हैं अफसोस वो मैं था जो सूरज की तरफ छलांग लगा बैठा, इसे अपने प्यारे दोस्तों को रखने के लिए दे सकूं इसलिए। तो पोएट यहाँ एक ओल्ड ग्रीक माइथोलॉजी के तरफ इशारा कर रहे हैं जो कि इकैरस और डाइडलस की कहानी है। इकैरस जो डाइडलस का बेटा था जिसे उसके पिता ने मोम से बने पंख दिए थे, तो इन पंखों पर उसे घमंड हो गया और घमंड में वो उड़ते हुए सूरज के इतने नजदीक चला गया कि उसके पंख पिघल गए और वो गिरकर मर गया। तो इसी तरह शायद स्पीकर भी ओवरली एम्बिशियस हुए और इसमें शायद उनके प्यारे दोस्त मारे गए, यानी शायद कोई युद्ध जिसमें लोग मारे गए। Nought man could do have I left undone. Nought यानी शून्य, यानी नो वन, कि इसे अगर मैं अधूरा छोड़ देता तो इसे कोई इंसान पूरा नहीं कर सकता था। ये काम सिर्फ Patriot ही कर सकते थे। And you see my harvest what I reap. यहाँ हार्वेस्ट और रीप कर्मा रिलेटेड वर्ड्स हैं और Patriot बता रहे हैं और तुम देखो मैंने क्या बोया और क्या काटा। तो Patriot ने जो पाया वो उससे खुश नहीं है, सेटिस्फाइड नहीं है। This very day now a year is run. इसी दिन को अब एक साल हो चुका है, यानी आज उस बात को एक साल हो गया है और Patriot से शायद कुछ गलतियां हुई कि उनकी सिचुएशन बदल गई, उनका डाउनफॉल हो गया।
आगे, There is nobody on the house tops now. घर की छतों पर अब कोई नहीं है। जैसे शुरू में छतें गजागज लोगों से भरी थी, अब वहां कोई नहीं है। Just a palsied few at the windows set. Palsy यानी लकवा। तो खिड़की पर भी बस कुछ बूढ़े लोग जिन्हें लकवा मार चुका है, मात्र वही थे, क्योंकि वे अपने घर की दहलीज को पार कर पैट्रियट को मरता हुआ नहीं देख सकते, तो वे खिड़कियों से ही ये नज़ारा देख रहे हैं। For the best of the sight is all allow at the shambles gate. Shambles gate यानी जहां फांसी दी जाए। तो खिड़की से लोगों को फांसी का अच्छा नज़ारा देखने को नहीं मिलेगा, इसलिए सब वही हैं जहां मुझे फांसी दी जाएगी। और better yet by the scaffold's very foot I trow. Scaffold यानी फांसी का तख्ता, या फिर उससे भी अच्छा व्यू उन्हें फांसी के तख्ते के पाए के पास मिलेगा, ऐसा मुझे लगता है। ट्रो यानी थिंक या believe. I go in the rain more than needs, a rope cuts my wrists behind. तो अब फिफ्थ स्टांजा में भी पैट्रियट को लोगों के द्वारा क्या-क्या ह्यूमिलिएशन यानी अपमान सहना पड़ रहा है वो इसे डिस्क्राइब करते हैं कि जब पैट्रियट सैफोल्ड की तरफ बढ़ रहे हैं तो बारिश हो रही है, उनके हाथ पीछे बंधे हैं और वो बहुत टाइटली बंधे हैं जिसकी ज़रूरत नहीं थी, और इस कारण रस्सी से उनकी कलाई कट रही है। And I think by the feel of my forehead bleeds. और वो जैसे आगे बढ़ रहे हैं तो उन्हें लगता है कि उनके सर से खून निकल रहा हो, ऐसा उन्हें फील होता है। For they fling whoever has a mind stones at me for my years misdeeds. Fling यानी फेंकना। तो जिनके पास भी दिमाग है वो मुझ पर मेरे बीते सालों के बुरे काम के लिए पत्थर फेंक रहे हैं। तो कभी यहाँ पत्थर की जगह फूलों की बारिश होती थी, पर आज सिचुएशन बदल चुकी है और पैट्रियट को उनकी गलती की सजा मिल रही है। Thus I entered and thus I go. यानी वे जीवन में आए और फिर लाइफ से एग्जिट हुए, उन्हें लोगों के दिल में जगह मिली और फिर वहां से निकाल दिया गया। तो इस तरह मैं आया और इसी तरह मैं चला गया। In such terms people have dropped dead.
ड्रॉप डेड यानी अचानक मरना या एनवी यानी ईर्ष्या कि ऐसी जीत में लोगों ने उसे यानी पैट्रियट को मार दिया। यानी कि पैट्रियट को लगता है मरकर उनकी जीत हुई है, उनके साथ जो हुआ अच्छा हुआ। Paid by the world what dost thou owe me God might question. तो अब पैट्रियट मर चुके हैं और अब उसे लगता है कि भगवान शायद कहें कि जब तुम मरे तो तुम्हारे सारे पाप धुल गए, लोगों ने तुम्हें तुम्हारे काम के लिए पनिश किया, अब तुम मुझसे क्या आशा रखते हो, यानी अब तुम सारे पाप से मुक्त हो। तो पैट्रियट को लगता है कि फांसी ने उन्हें पवित्र कर दिया। Now instead this God shall repay, I am safer so. Repay यानी मुआवजा देना या चुकाना। तो अब बजाय मुझे और कोई सजा देने के, भगवान मुझे रीपे करेंगे, मुझे शांति देंगे, स्वर्ग में आने देंगे और मैं अब पहले से सेफ हो जाऊंगा, भगवान की शरण में सुरक्षित रहूंगा। तो एक बात ध्यान देने की है कि हम ये नहीं बता सकते कि पैट्रियट निर्दोष था या दोषी। एक तरफ हम देखते हैं कि स्पीकर खुद मान रहा है कि उसने गलत किया, दूसरी तरफ उसे देशभक्त बताया गया है। तो ऐसा हो सकता है कि उसने कुछ गलत चीजें की हो जो उस समय उसे सही लगी हो, या हो सकता है वो पूरी तरह निर्दोष हो और लोगों ने उसे गलत समझा। तो तब भी पोयम एक होप के साथ खत्म होती है कि गॉड उसे रिवॉर्ड देंगे। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.